तो वेल्कम बेक टू माई यूट्यूब चैनल है तो बहुत सारी न्यूज अमारे पास निकल कर आती है टीम सोल एंड टीम टी एक्स को लेके तो हो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ एंड सबसे पहले जो कमल जीत पाजी है उनसे पूछा गया था कि गौड लाइक का न्यू बूटकेम्प में कब देखने को मिलेगा तो इस पे उन्होंने क्या रिप्लाइ करा वो आप लोग देख सकते हैं बूटकेम्प रिवील कब गाइस बूटकेम्प की शिफ्टिंग जलू आने वाले है जल्दी होने वाले है ग्रूड ऑईल लाना तीन चार गैलन तो सबसे पहले जो गोल्डी बाई हैं उन्होंने मेज़ी की लाइस ट्रीम के ऊपर कुछ लीक्स दी थी अभी वो ग्राइंड करने वाले हैं वो फिफ्ट मैन ही रहेंगे जब तक कोई मेजर टूर्णामेंट नहीं आता एंड मेजर टूर्णामेंट के बाद अगर वाइपर को लगेगा तो वो फोर्थ प्लेयर बन सकते हैं बट अभी के लिए यही फोर प्लेयर जो हैं वो कन्फर अब विए विए उसमें अल्टर उन्टर शॉर्ट नहीं रहने वाला क्योंकि इन लोग का इकदम सिनर्जी नहीं बैट रहा एकदम मतलब आपको मैं क्या बताऊं कि नहीं वो गेम में भी दिखता है मैच इस में से शायद 18-19 मैच तक तो के सिर्फ आर्ण्फ छालूय था ता पाइं स्वह गेम से भी पता चलता है कि क्या सब्सक्राव है फोर्च प्लेयर टूसर में यह लोग दिमांग में लोग केlord की दो तिन औप्शन थे पीरु था एइस नैकस था बट वीरू तो आने वाला है टीमेक्स पार्क में इतना मुझे खबर है वो तो मावी के साथ बहुत पहले से ना वो खबर है मुझे क्यों कि उनकी सिनर्जी भी है वैसी मावी स्काउट और वीरू तो खेल भी चुके हैं पीम डबलु एल तो इनर्जी में तो ड़ी दिखत हो तो फिफ्ट में अभी देखो यह लोग को अंडर्डॉग अंडर्डॉग की बात कर रहे हैं अगर आप मेरे से किसी प्लेयर को चूज करने को बोलोगे मैं बोलूगा नियों और स्पाय ओपी दो ऐसे प्लेयर हैं ऐसा होई नहीं सकता कि उन लोगों साही डिरेक्शन में ट पूचर सही नहीं होगा बहुत अच्छे प्लेयर बहुत अच्छा गेम सेंस और बहुत अच्छी गनपावर और इन में से स्पाय से भी अभी टच में आने का बात चालू है अश्की एज अभी 15 है यह ने शायद आप रहे हैं बट एक कुछ मैं वैसे तो मैं अपनी स्ट्र लॉन्डो यह बहुत बड़ी लीग थी फाइनली अकेडमिक जो लाइनप होती है वो भी हमारे पास आने वाला है कोई एक शुरुवात करेगा जी बेसिक ली अकेडमिक लाइनप बेसिक शब्दों में यह होता है कि जैसे सपोज एक टीम एक्स वाइजएड है उसकी एक अ सब्सक्राइब नहीं करते हैं यह बहुत जादा लोग तो जितनी फास्ट न्यूज अपडेट्स आप लोग को मिलती रहती है इसके बाद भी चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं यह बहुत जादा लोग तो जितने लोग वीडियो को देखते हैं अगर सबके सब्सक्राइब कर देंगे तो बहुत ही कम टाइम लगेगा हिंड़के का गोल पूरा करने में तो होप करता हूँ आज की वीडियो के बाद बहुत जादा सब्सक्राइबर्स जो है वो गें हो जाएंगे इसके बद आप लोगों कोई पता ही है कि अभी PMGC का कुछ भी confirm नहीं हुआ है क्योंकि उनकी कोई official announcement अभी तक नहीं आई है बट जितना सब की stream पे देखने को मिल रहा है इसी के chances है कि Godlike जो है वो जाने वाली है PMGC में और मैंने आप लोगों को Instagram story पे बताया था कि मैं 5th player के बारे में भी बताने वाला हूँ तो मेरे को जहां तक पता लगा है हमारे को SG के सोमराज जो है वो देखने को मिलेंगे Godlike के 5th player अप लोगों का इस पे क्या कहना है आप लोगों मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं तो बस अभी के लिए इतनी न्यूस थी आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो नेक्ट वीडियो में आप लोगों को दे दूँगा